हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 24 March 2024 और the Hindu newspaper analysis में आपका स्वागत है। आज की जितनी भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ होंगी वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आपको होली की ढेर सारी शुभकामनाएं, happy Holi to all of you. Start करेंगे आज की इंपॉर्टेंट न्यूज़ के साथ। सबसे पहले कुछ पॉलिटिकल न्यूज़ डिस्कस करी गई है, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। एलिगेशन लगेंगे बीजेपी पर, कांग्रेस पर, बीआरएस पर, एक, एक पॉलिटिकली एक एनालिसिस किया गया है। हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट है एग्जाम ओरिएंटेड इन्फॉर्मेशन में, सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड में एक घटना होती है रशिया के अंदर। रशिया के अंदर एक बड़ा टेरर अटैक होता है और इसी टेरर अटैक को हम लोग थोड़ा एनालिसिस करेंगे। इस अटैक के अंदर एक कंसर्ट हॉल के अंदर अटैक किया जाता है जिसमें लगभग 133 लोग मारे जाते हैं, जो कि कह सकते हैं कि अगर रशियन हिस्ट्री को आप ऑब्जर्व करेंगे तो ये बड़े टेरर अटैक में से एक है। रशिया के जो प्रेसिडेंट है फिर से प्रेसिडेंट बने हैं और उन्होंने कहा कि 11 लोगों को डिटेन किया गया। थोड़ा सा पढ़ते हैं कि एग्जैक्टली क्या हुआ है। रशिया के जो प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन, उन्होंने कहा कि भाई 11 लोगों को हमने अरेस्ट किया है और 133 लोगों की हत्या कर दी गई टेररिस्ट के द्वारा एक कंसर्ट हॉल के अंदर, राइट। इसके अलावा ये अब तक का most bloody barbaric terrorist attack आप इसको कह सकते हैं और जो लोग इसमें इन्वॉल्व थे उनको कस्टडी के अंदर लिया जाएगा। इसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है वो अफगानिस्तान में इस्लामिक स्टेट ग्रुप के एक ब्रांच ने क्लेम करी। इस्लामिक स्टेट एक टेरर आउटफिट था जो इराक और सीरिया में काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हुआ था, ठीक है। बाद में ये आजकल ये थोड़ा सा इस बेल्ट में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, माली, नाइजर, चाड और इस बेल्ट के अंदर जहाँ पर पॉलिटिकली इंस्टेबिलिटी है। अफ़गानिस्तान के अंदर भी इसकी प्रेजेंस देखने को मिलती है। अफ़गानिस्तान में भी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है, तालिबान का रूल है और आ, किसी भी देश ने फ़िलहाल इनको मान्यता जो है वो नहीं दी है। इसके अलावा यहाँ पर कुछ वीडियोज़ पोस्ट किए गए ऑनलाइन जिसके अंदर शूटिंग को लेकर वीडियोज़ है। इवन यूनाइटेड स्टेट के इंटेलिजेंस ऑफिशियल ने भी कंफर्म किया है कि इसके लिए यही ग्रुप जो है वो रिस्पॉन्सिबल है। बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है कि यूएस और रशिया दोनों एक दूसरे के एंटी हैं, बट जब टेरर अटैक होता है तो स्टेटमेंट्स दी जाती है और स्टेटमेंट में इन, आ, जो एक तरीके से इंटेलिजेंस इन्फॉर्मेशन वो शेयर की जाती है। इसके अलावा ये अटैक अपने आप में डेडलिस्ट है और ये कुछ ही दिनों के बाद जब व्लादिमीर पुतिन फिर से वहाँ पर प्रेसिडेंट बने, उनकी विक्ट्री के बाद ये अटैक कहीं ना कहीं एक सीरियस थ्रेट इंडिकेट करता है। इसके अलावा जो इमेजेस शो करी गई कि सिटी हॉल के बाहर बहुत सारी इमरजेंसी व्हीकल्स लगाए गए थे, 6000 की कैपेसिटी थी और एक एक्सप्लोजिव डिवाइसेस का इस्तेमाल किया गया इन पर अटैक करने के लिए। यानी इस तरह के टेरर अटैक की अगर हम बात करते हैं तो ये बारबरिक टेरर अटैक में आता है। और आपने देखा होगा जब भी किसी भी देश में टेरर अटैक होता है तो भारत ऑफिशियली कमेंट करता है, क्योंकि आ, हमारी जो पोजीशन इंटरनेशनल लेवल पर, क्योंकि हम लोग टेररिज्म को खूब भुगते हैं। तो उस कॉन्टेक्स्ट में जिस भी देश में टेरर अटैक होता है, जैसे इसराइल में टेरर अटैक हुआ तो भारत ने आ, उसकी निंदा की थी और एक इंटरनेशनल कह सकते हैं कन्वेंशन के बारे में बात होती है कि टेररिज्म को गुड टेररिज्म और बैड टेररिज्म की बजाय टेररिज्म में ही एक तरीके से हमें क्लासिफिकेशन करना चाहिए, क्योंकि आज होली है। होली जो है फेस्टिवल ऑफ कलर्स मानी जाती है, लेकिन आजकल कलर्स के अंदर जो मिलावट होती है उसका इम्पैक्ट को ध्यान में रखते हुए नागालैंड की यूनिवर्सिटी है और उसका एक डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट ऑफ केमिस्ट्री, वहाँ पर एक क्लासिक एग्जांपल दिया गया कि किस तरीके से आप कलर्स को जो है नेचुरली तैयार कर सकते हैं, जो आ, हमारी स्किन के लिए भी इम्पोर्टेंट है, फार्मर्स के लिए भी इम्पोर्टेंट है और ये आ, एक तरीके से इकोनॉमिकल बूस्टअप भी देगा एक रीजनल एरिया को। तो उस कॉन्टेक्स्ट में भी डिस्कस किया गया कि क्या इसकी सिग्निफिकेंट है, कैसे कलर तैयार किए जाते हैं, साइंटिफिकली और केमिकली इसका क्या इम्पोर्टेंट है। पहला तो एक कलर इको फ्रेंडली है जिसमें 100% सेफ है जो डेवलप किए गए हैं और ये यूज़ किए जा सकते हैं। इसके अलावा ये प्रॉपर टेस्टिंग होती है। एक्सपेरिमेंट किए गए केमिकल लेबोरेटरी जो नागालैंड की वहाँ पर, और इसमें पाया गया कि इंडिजीनियस प्लांट्स के थ्रू ये कलर जो है एक तरीके से तैयार किए गए हैं। फॉर एग्जांपल जैसे एडिबल आइटम मस्टर्ड लीव्स है, कोरिएंडर है, बीटरूट है, मलबरी, टर्मरिक, रोज, यानी जो बेसिक चीज़ें होती है ना, जो प्लांट्स होते हैं उसके थ्रू ये तैयार किए गए हैं और ये तैयार किए गए हैं इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री रिसर्च ग्रुप नागालैंड के द्वारा, ठीक है। इसके अलावा ये इको फ्रेंडली कलर जो है वो बहुत सारे इसके एप्लीकेशंस है। ये केवल फेस्टिवल्स तक ही सीमित नहीं है, इसका लार्ज स्केल पर यूज़ किया जा सकता है। एक एरिया जो ज्योग्राफिकली चैलेंज है, ज्योग्राफिकली चैलेंज क्या होता है कि अगर आप नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट देखेंगे ना, उनका ज्योग्राफिकली डेफिनेटली चैलेंजिंग है, वहाँ पर इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी बूस्टअप करने का भी ये काम करेगा। यानी ये केवल कलर्स नहीं है, ये इकोनॉमिक बूस्टअप के हिसाब से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इन्होंने कहा कि हम लोग इंडिजीनियस प्लांट्स पर काम कर रहे हैं और हम लोग होली के टाइम पे उनकी सेफ्टी को लेकर, प्लांट्स की सेफ्टी को लेकर भी कमिटेड है। इसके अलावा नेचुरल कलर जो अवेलेबल है उसमें अगर हम बात करें, अगर आप प्रॉपर यूज़ नहीं करते, आजकल जो आर्टिफिशियल और प्योरली केमिकल बेस्ड कलर आते हैं उसकी वजह से nausea, headache, itching, skin irritation, skin allergy एक बड़ी प्रॉब्लम आती है जो pro purely chemical based colour होते हैं। यानी होली में कलर का यूज़ ना हो तो फिर होली नहीं होती, बट कलर्स अगर अच्छी क्वालिटी की हों, कलर अगर नेचुरली हो, कलर अगर इको फ्रेंडली हो, तो इससे कई बेनिफिट होता है। एक तो स्किन डैमेज नहीं होगी, राइट। दूसरा जो है वो एक लोकल एरिया की, जैसे ज्योग्राफिकली चैलेंज स्टेट जो है नागालैंड, वहाँ पर आप इकोनॉमिकली बूस्टअप हो सकता है और हेल्थ रिलेटेड कोई कंसर्न जो है वो नहीं होंगे। तो इसको लेकर इन्होंने एक तरीके से टेस्टिंग करी है। इसके अलावा इसके अंदर शॉर्टलिस्ट किए गए प्लांट्स को, फ्रूट्स को, फ्लावर्स के थ्रू ये जो है वो तैयार किए गए और हंड्रेड परसेंट क्योंकि ये प्रॉपर एनालिसिस होता है, प्रॉपर टेस्टिंग होती है, टेम्परेचर पर तैयार किए जाते हैं जो ऑप्टिमम टेम्परेचर होता है और सारी डस्ट कंटेमिनेशन हटाने के बाद ये एक तरीके से स्किन पर यूज़ किए जाते हैं और उसके बाद इनको हंड्रेड परसेंट सेफ की जो है वो टैग दिया जाता है। ये कलर में में मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, क्वालिटी ट्रेनिंग के थ्रू इसमें तैयार किया जाता है और बड़ी संख्या में लोगों में ये रोज़गार जनरेशन करने का काम करते हैं। इसके अलावा फार्मर कम्युनिटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि फार्मर्स के साथ डायरेक्ट कॉन्टैक्ट किया जा सकता है, कॉन्टैक्ट किया जा सकता है कि वो रॉ मटेरियल हम लोग वहाँ से ख़रीद सकते हैं और बड़े लो प्राइस पर ये कलर्स तैयार हो सकते हैं जो कमर्शियली यूज़ किए जा सकते हैं। यानी होली के टाइम ही नहीं, आप जितने भी फेस्टिवल्स हों जिसमें कलर्स यूज़ होते हैं उसमें नेचुरली और इको फ्रेंडली कलर्स के यूज़ को यहाँ पर प्रमोशन करने के बारे में बात की गई है और उसी के बारे में यहाँ पर डिस्कस किया गया है नागालैंड यूनिवर्सिटी के अंदर, ठीक है। इसके अलावा एक छोटी सी न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी कि उत्तराखंड से राजस्थान के अंदर टाइगर्स को ट्रांसलोकेशन किया गया है। इससे पहले हमने पढ़ा था कि दो हज़ार बाईस तेईस में काफ़ी डिस्कशन हुआ, वो था हम लोग चीता को जो ट्रांसलोकेट करके लाए। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में दो कंट्री ऐसी है जहाँ से हमने ट्रांसलोकेशन किया और हम इनको लेकर आए मध्य प्रदेश के अंदर। आप लोगों को कमेंट करना है कि अफ्रीका की किन कंट्री से हमने इनको ट्रांसलोकेशन किया चीता को, और दूसरा ये भारत में जब मध्य प्रदेश में डिस्कस हो रहा है तो वो कौन सा नेशनल पार्क या टाइगर रिजर्व है जिसके अंदर इनको ट्रांसलोकेशन किया गया है। ये आपके लिए फर्स्ट क्वेश्चन है। इसके बाद कुछ पॉलिटिकल न्यूज़, अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ की स्टेटमेंट आपको देखने को मिलेगी क्योंकि इलेक्शन है तो ये स्वाभाविक है। आ, पेज नंबर थ्री पर एक इंटरेस्टिंग चीज़ हुई। इंटरेस्टिंग चीज़ क्या हुई, जनरली हम देखते हैं कि आ, गवर्नर के पास जब बिल, आ, जो असेंबली बिल पास करके भेजती है तो गवर्नर के पास कुछ ऑप्शंस होते हैं। बिल को साइन कर सकते हैं, बिल को रिटर्न कर सकते हैं, आ, बिल को होल्ड कर सकते हैं, बिल को प्रेसिडेंट की असेंट के लिए जो है वो रिजर्व कर सकते हैं। तो केरला गवर, गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया है कि प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू ने चार बिल को होल्ड करके रखे। ये बहुत ही रेयर हुआ है जब हम ये देख रहे हैं कि जब प्रेसिडेंट बिल को होल्ड कर रहे हैं उसको चैलेंज किया गया सुप्रीम कोर्ट के अंदर। तो ये केरला गवर्नमेंट ने ये डिसीजन लिया है कि भाई हमारी लेजिस्लेटिव असेंबली ने इनको पास किया बट बिना बात के इनको होल्ड पर रखा जा रहा है। और इसके अलावा इसमें कुछ आर्टिकल्स का डिस्कशन किया गया कि आर्टिकल 14, 200, 201 ये जो कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल है उसमें कहीं ना कहीं एक क्लियर कट वायलेशन नज़र आता है और प्रेसिडेंट की बहुत इंपॉर्टेंट रोल होती है। तो एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोरालिटी का भी एक क्वेश्चन है जिसको लेकर चैलेंज जो है वो किया गया है। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर बताया गया कि अराउंड दो दो साल हो जाते हैं जब होल्ड किए होते हैं, तो अराउंड एट बिल ऐसे हैं जिसके अंदर इंडिकेशन करता है और गवर्नर और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में कॉर्डियल रिलेशन ना होना। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइन रिलीज़ करी थी गवर्नर के कॉन्टेक्स्ट में कि गवर्नर का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, लेकिन गवर्नर का काम है जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर एडवाइस करती है उसके बेसिस पर डिसीजन लेना, यानी वो ऐसा नहीं कि भाई अपने मर्जी से जो मर्जी डिसीजन ले, उसको भी डिसीजन लेना पड़ेगा as per council of minister की रिक्वेस्ट। इसके बाद पेज नंबर पाँच पे बात करते हैं। पेज नंबर पाँच पे एक टॉपिक हम पिछले अगर आप देखेंगे सितंबर से लेकर अब तक काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा ये टॉपिक, पिछले छः महीने आप कह सकते हैं। ये टॉपिक क्या है जो इतना ज़्यादा न्यूज़ में है? हमने ये पढ़ा कि जब आई थिंक सात या आठ अक्टूबर को अटैक हुआ था इजराइल पर, उसके बाद काउंटर अटैक किया इजराइल ने गज़ा में, और गज़ा में जब फ़िलिस्तीन पर अटैक होता है तो एक कंट्री काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में आती है, वो है यमन। ये क्यों आती है? यमन के अंदर है हाउती रेबल। हाउती रेबल का मतलब क्या है कि एक ऐसा ग्रुप जो सरकार को चैलेंज करता है, जिसको बैक करता है ईरान, राइट। अब ये क्या कर रहे थे, ये जो, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट सी रूट है, अगर आप देखेंगे जो यूरोप बाउंड जो शिप होती है या मिडल ईस्ट में जाती है इस एरिया के थ्रू, यानी गल्फ ऑफ अदन, इसके अलावा रेड सी और स्वेज कैनाल से होते हुए जाती है यूरोपियन कंट्री के अंदर, यानी बड़ी संख्या में कमर्शियल शिप का ये रूट है, राइट। तो अब ये इन्होंने अटैक करना शुरू किया इन शिप्स पर। अब इस अटैक के बाद एक कंट्री को लगा कि भाई ये तो और अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी, वो थी सोमालिया। सोमालिया जो कंट्री है ये जनरली जानी जाती है अपनी पायरेसी के लिए। पायरेसी मतलब जल डकैत करना, जो कमर्शियल शिप उनको लूट लेना, राइट, इस तरह की एक्टिविटी। अब इस पूरे सिनेरियो में भारत की नेवी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल था। हमने एक ऑपरेशन लॉन्च कर दिया जिसका नाम था ऑपरेशन संकल्प करके, और इसमें बहुत सीधा मतलब ये है कि भाई तुम्हारी पायरेसी या तुम जो इतने बड़े बादशाह बनते हो, जब इंडियन नेवी जाएगी तब आपको सरेंडर करना पड़ेगा। और हमने बड़ी संख्या में कमर्शियल वेजल्स को खासकर सिक्योरिटी प्रोवाइड करी है। और यहाँ पर आप देखेंगे क्रू मेंबर्स को सेव किया गया, जो शिप्स के एक तरीके से आप स्टाफ कह सकते हैं। दूसरा, पायरेट्स को जो है वो सरेंडर करवाने के लिए फोर्स किया गया कि आपको सरेंडर जो है वो करना पड़ेगा। यहाँ पर भी एंटी पायरेसी ऑपरेशन में इंडियन नेवी के ऑपरेशन के बारे में डिस्कस किया गया है और मार्कोस कमांडो जो बहुत इंपॉर्टेंट फोर्स कह सकते हैं सिक्योरिटी प्रोवाइड करने में, उनके रोल के बारे में बताया गया। जैसे 35 पायरेट्स को जो अरेस्ट किया गया था इनको मुंबई पुलिस को हैंड ओवर किया जाएगा और गल्फ ऑफ अदन में 5000 पर्सनल को हमने डिप्लॉय किया ये वाली बेल्ट के अंदर, ताकि एक सेफ पासेज हो कमर्शियल वेजल का। ये हमारा कमिटमेंट भी है। हम लोग जनरली आप देखेंगे Indian navy, Indian army, Indian air force बहुत प्रोफेशनल फोर्सेज है। आ, हमारे पास ऑप्शन तो ये भी था कि इनको वहीं पे शूट कर दें, बट इनको एज़ पर लीगल जो कस्टडी उसके अकॉर्डिंग जो है वो कार्रवाई इनके ऊपर की जाएगी, न कि इमीडिएटली इनको शूट करना। तो ये ऑप्शंस थे, तो उन्हीं ऑप्शंस में से अच्छे ऑप्शंस का यूज़ करना पड़ रहा है। आ, ये जो रूट अगर डिस्टर्ब होता तो इसके इम्पैक्ट क्या पड़ेंगे। मान लेते हैं भारत का भी बड़ी संख्या में ट्रेड होता है, तो हमें ऑप्शन लेना पड़ेगा ये कैप ऑफ गुड होप यानी साउथ अफ्रीका के साउथ से होते हुए फिर यहाँ से जाएगा, तो ये बहुत लंबा रूट हो जाएगा। इससे कॉस्ट मेनली बढ़ेगी, इंश्योरेंस कॉस्ट बढ़ेगी और आ, जो मेन चीज़ें होती है ना, ट्रेड थोड़ा महंगा हो जाएगा, वो प्रॉफिटेबल नहीं रहेगा, तो फिर आ, उसकी जो वैल्यू है वो डेफिनेटली कम होती है। तो उसके बारे में डिस्कस किया गया। आगे बढ़ते हैं, कुछ और इम्पोर्टेंट न्यूज़ को हम लोग आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं जिसकी सिग्निफिकेंट अपने आप में इम्पोर्टेंट है। भारत के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो इस टाइम पे सिंगापुर की विजिट पर है और वहाँ पर आ, वो एक सेशन के अंदर पार्टिसिपेट कर रहे थे। जब उनसे पूछा गया कि इंडिया और पाकिस्तान के बायलैटरल रिलेशन पर आपका क्या ओपिनियन है, तो उन्होंने कहा कि हर एक कंट्री के लिए इम्पोर्टेंट है कि स्टेबल नेबरहुड हो, लेकिन आप क्या कर सकते हैं जब आपका नेबरहुड ये कहीं ना कहीं ओपनली कहता है कि हम टेररिज्म को सपोर्ट करते हैं, तो एक इंस्ट्रूमेंट की तरह जब यूज़ करता है तो जब प्रॉब्लम्स होगी तो उसको उसी तरीके से ट्रीट किया जाएगा। इसलिए आप देखेंगे कि इंडिया और पाकिस्तान के जो बायलैटरल रिलेशन है वो बहुत ही सॉलिड कैटेगरी में आपको नज़र नहीं आते। तो इसी वजह से आप इन दोनों कंट्रीज़ के जो रिलेशन है वो कहीं ना कहीं जो होने चाहिए स्टेबल वो आपको नज़र नहीं आएंगे। इसके बाद एफ ए क्यू में बहुत बेसिक सी न्यूज़, इलेक्शंस में वोट किसको कब देने हैं, कौन एलिजिबल है कौन एलिजिबल नहीं है, गजा के अंदर क्या कंसर्न है या डी जी सी ए के रूल्स क्या है, इसके बारे में बताया गया। ये तीनों टॉपिक बहुत रिलेवेंट तो नहीं कह सकता कि रिलेवेंट नहीं है, बट ये ऑलरेडी डिस्कस्ड है, वो नया नहीं है। अरविंद केजरीवाल को अरेस्ट किया गया, बहुत ही रेयर होता जब किसी सीटिंग चीफ मिनिस्टर को अरेस्ट किया जाए, और उन्हीं के बारे में डिस्कस किया गया है कि अरविंद केजरीवाल की जर्नी क्या रही है, उनकी एक लाइफ स्टोरी को थोड़ा सा एनालिसिस यहाँ पर किया गया है। प्रॉफिट ऑफ प्रोबेबिलिटी करके जो टाइटल दिया गया है। आ, मैंने पहले भी कई बार डिस्कस किया कि एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के साथ साथ जितनी भी एजेंसीज है ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएंगी UPSC 2024 के लिए, क्योंकि आपका एग्ज़ाम लगभग 20 दिन डिले किया गया है, सोलह जून, बीस इक्कीस दिन, सोलह जून को जब एग्ज़ाम होगा तो इसका बहुत सीधा मतलब ये होगा कि इस तरह के एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट के फंक्शंस क्या है, किन लॉज के थ्रू ये पावर ग्रैब करती है, क्या मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर काम करती है, सीबीआई को लेकर हो सकता है, इनका जो आ, आ, एक तरीके से फॉर्मेशन हुआ था वो कि क्या किसी कमेटी के रिकमेंडेशन पर हुआ था। इस तरह के सवाल जो है बेसिक सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं जो इम्पोर्टेंट होंगे एग्ज़ाम ओरिएंटेड इन्फॉर्मेशन के लिए। इसके बाद जो नेक्स्ट पेज है वो साइंस का पेज है। साइंस में एनीमिया प्रिविलेंस को लेकर एक एनालिसिस किया गया है और ये बताया गया कि एनीमिया एनीमिया को जनरली आप कह सकते हैं कि आयरन और ब्लड की शॉर्टेज, आप ब्लड की कमी कह सकते हैं, है ना। तो ये बताया गया कि आठ स्टेट में एनालिसिस किया गया और ये डेटा इंडिकेट करता है कि भाई एनीमिया प्रॉब्लम ओवर एस्टिमेटेड है, यानी जितनी प्रॉब्लम है नहीं जितनी दिखाई जा रही है। फॉर एग्जांपल ओवरऑल अगर आप प्रिविलेंस देखेंगे आयरन डेफिशिएंसी की तो ये 18.4 परसेंट के आसपास है। एडोलसेंट गर्ल्स में 31.5 परसेंट है, अडल्ट के अंदर 27.7 और महिलाओं के अंदर जो सीनियर सिटीजन्स है वो 13.6 है। यानी अगर आप एनीमिक वुमेन के अंदर भी देखेंगे तो उनमें बताया गया कि वन थर्ड में आयरन डेफिशिएंसी एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। डब्ल्यू एच ओ ने रिकमेंडेशन किया कि एनीमिया को डायग्नोस किया जाता है वेनस ब्लड से, नॉट कैपिलरी ब्लड से, राइट। अगर आपने ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम पढ़ा होगा तो ये दो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, कैपिलरी ब्लड और वेनस ब्लड करके, ठीक है। यानी कभी कभी आपने प्योर और अनप्योर ब्लड इस तरह के भी वर्ड सुने होंगे, तो ये उसी का एक एग्जाम्पल आता है। रेड ब्लड सेल आरबीसी जिसको बोला जाता है वो कैपिलरी ब्लड में थोड़ा कम होता है as compare to venous blood, और इसके अलावा जिसकी वजह से टिश्यू फ्लूइड जो है वो मिक्स हो जाता है कैपिलरी ब्लड के साथ जब आप ड्रॉ करते हैं ब्लड सैंपल्स को, जिसकी वजह से डाइल्यूशंस होता है और हीमोग्लोबिन वैल्यू जो है वो रिड्यूस हो जाती है। ये तो एक साइंटिफिक इंफॉर्मेशन होगी। मेन है डेटा की एनालिसिस किया गया है। एनीमिया प्रिविलेंस जो है वो आठ राज्यों के अंदर ये पाया गया कि 18.4 परसेंट लोग जो है वो एनीमेटिक है, 14.7 मॉडली एनीमेटिक है, केवल 1.8 परसेंट ऐसे लोग हैं जो सीवियरली एनीमिक है, यानी उनको डेफिनेटली एनीमिया की एक सीरियस प्रॉब्लम है। एनीमिया प्रिविलेंस की अगर हम बात करते हैं 44, 41 और 45 परसेंट है एडोलसेंट गर्ल्स, अडल्ट और एल्डरली वुमेन के बीच में as per national family health survey. Sixty point eight percent महिलाओं में, 62.6 परसेंट जो एडोलसेंट गर्ल्स में देखने को मिलता है। सबसे ज़्यादा एनीमिया प्रॉब्लम है असम के अंदर, सबसे कम है मेघालय के अंदर। इनमें से एल्डरली वुमेन में आयरन डेफिशिएंसी की वजह से ये हो रहा है। मेजर प्रोपोर्शन एनीमिया का जो है वो अननोन कॉजेज की वजह से है। आयरन डेफिशिएंसी को रॉन्गली अज्यूम किया जाता है कि भाई ये मेन कॉज है। आयरन सप्लीमेंटली सप्लीमेंटेशन यूज़ भी किया जाता है, उनको रिकंसिडरेशन करने की रिक्वायरमेंट है। एक्सेस आयरन इनटेक भी खतरनाक है, यानी अगर आप मान लेते हैं, कई बार हम देखते हैं जैसे आंगनवाड़ी होती है ग्रामीण लेवल पर जो रूरल एरिया में काम करती है, आंगनवाड़ी खैर अर्बन एरिया में भी होती है। आंगनवाड़ी में जो आयरन की जो टेबलेट्स दी जाती है, कई बार एक्सेस यूज़ होना भी हार्मफुल है, यानी अगर आप एक लिमिट से ज़्यादा कोई भी चीज़ कंज्यूम करेंगे तो वो डेफिनेटली एक सीरियस थ्रेट के रूप में आपको देखने को मिलता है। इसके बाद वर्ल्ड अफेयर में दुनिया में इस टाइम पे क्या चल रहा है, दुनिया में बहुत छोटी छोटी चीज़ें चल रही है। जैसे यूनाइटेड स्टेट की मिलिट्री ने कहा कि भाई थ्री हाउती अंडरग्राउंड जो है स्टोरेज साइट में वो स्ट्रक है उनके साइट्स के अंदर। और आ, बहुत छोटी छोटी चीज़ जैसे नाइजीरिया ने की आर्मी ने सत्रह स्टूडेंट जो बोको हराम ने एक तरीके से किडनैप किए थे उनको बचाया है। चाइना और फिलीपींस में साउथ चाइना सी में घमासान चला हुआ है, ये एक दूसरे के वेजल्स पर अटैक कर रहे हैं। ये अटैक इसलिए कर रहे हैं कि इनका क्लेम है चाइना का कि भाई ये तो एरिया हमारा है। जब फिलीपींस की कोई शिप जाती है तभी अटैक करते हैं, टेरिटरी को क्लेम करते हैं। तो ये एक आ, कह सकते हैं कि सीरियस इश्यू है यहाँ पर भी, साउथ चाइना सी के अंदर भी। इसके अलावा बिजनेस सेक्शन में भी कोई स्पेसिफिक न्यूज़ आपको देखने को नहीं मिलेगी आज। तो द हिंदू में जो संडे का Newspaper आया है, बहुत ही कम न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी। कल का जो वीडियो नहीं आया था वो क्योंकि मैं बाहर था, मैं इसलिए वो अपलोड नहीं कर पाया। कोशिश करेंगे कि प्रॉपर रेगुलर हो और कोशिश मेनली अब आगे से ये भी करनी कि छः बजे के आसपास आपको ये वीडियो मिले ताकि एक टाइम पर आप इसको कंटिन्यू कर पाए सीरीज़ को। तो फिलहाल the Hindu newspaper analysis में इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।